स्वागत है आप लोगों का RIMC के कॉन्सेप्ट सीरीज़ में। आज है Day 13 और आज प्रॉफिट एंड लॉस का एक एक्सटेंशन हम लोग देखने जा रहे हैं जिसका नाम है डिस्काउंट। क्वेश्चंस डिस्काउंट से भी देखे गए हैं। हर एक टॉपिक, हर एक चैप्टर जो हम लोग कॉन्सेप्ट सीरीज़ में कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है RIMC एग्जाम में, ठीक है। तो कोई स्पेसिफिक टॉपिक नहीं कहूँगा कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप कंट्रीब्यूशन देखना मैथ्स के पेपर में, हर एक चैप्टर से बच्चों से क्वेश्चंस पूछे गए, ठीक है। तो उसी तरीके से इसका भी कंट्रीब्यूशन है। देखिए डिस्काउंट, जैसे कि मैंने कहा कि प्रॉफिट एंड लॉस का एक्सटेंशन है, तो बेसिकली आपको कॉस्ट प्राइस के बारे में तो मालूम होना ही चाहिए, सेलिंग प्राइस के बारे में मालूम होना ही चाहिए, इन्हीं दोनों से रिलेटेड प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में मालूम होना चाहिए, प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में, ठीक है। अब बेसिकली डिस्काउंट के केस में क्या है कि अगर आपको मार्क्ड प्राइस, मार्क्ड प्राइस नया आता है इसमें एक term, marked price is nothing but the price which is raised by the shopkeeper in order to give discount on it, ठीक है। तो मार्क्ड प्राइस वो प्राइस है जो अपनी मर्जी से शॉपकीपर बढ़ाता है और फिर उस पर डिस्काउंट देता है। इसका मतलब ये नहीं है कि शॉपकीपर को लॉस हो रहा है। अभी आप समझ जाओगे, हमारे पास एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी है जो RIMC में पूछा गया है, ठीक है। दुकानदार क्या करता है, कोई चीज़ खरीदता है, अपनी मर्जी से उसका प्राइस बढ़ाता है, फिर उसमें डिस्काउंट देता है। उससे होता क्या है, उसको फ़ायदा उससे होता यह है कि वो ज़्यादा कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर, कर सकता है। कस्टमर्स को लगता है कि ये चीज़ महंगी है और हमें सस्ते में मिल रही है, और दुकानदार को मालूम ही है कि उसने तो खुद ही महंगी करी है, तो दुकानदार का भी काम हो जाता है और कस्टमर्स भी खुश हो जाते हैं। तो इस वजह से ये डिस्काउंट वाला कॉन्सेप्ट पिक्चर में आता है। तो मार्क प्राइस के ऊपर ही डिस्काउंट लगता है। अगर मैं मार्क प्राइस की बात करूं और सेलिंग प्राइस की बात करूं, इसमें इसमें सीपी नहीं आता पिक्चर में, ठीक है, इसमें मार्क प्राइस पिक्चर में आता है। तो mark price is the price जिसमें बेसिकली किसी भी चीज़ को मार्क किया जाता है या लिस्ट किया जाता है या जिसका प्राइस बढ़ाकर रखा जाता है, ठीक है। अच्छा, इन दोनों को अगर हम देखेंगे तो यहाँ से एक ही टर्म आएगा हमारा डिस्काउंट, और इसको हम थोड़ा सा लॉस की तरह मानते हैं। लॉस की तरह ये मानते हैं कि जब, जब एमपी की वैल्यू ज़्यादा होगी, एमपी की वैल्यू हमेशा ज़्यादा होगी एसपी से, याद रखना ये, ये एक ही केस है, एमपी कम हो ही नहीं सकता। एमपी तो हम बढ़ा रहे हैं ना, ये तो हमने सपोज पाँच, पाँच रुपये की कोई चीज़ को हमने पंद्रह रुपये बढ़ा दिए ना प्राइस, और फिर उसे दस रुपये में बेच दिया, तो ये सीपी पाँच है, ये इसको बढ़ाकर एमपी हमने पंद्रह कर दिया और, और एसपी दस में बेच लिया। तो हमेशा याद रखना कि SP is going to be less than MP only in the case of discount. तभी तो डिस्काउंट देंगे, सस्ते में बेचेंगे ना उसको। ये वाला प्राइस तो सिर्फ शॉपकीपर को मालूम है कि वो पाँच की चीज़ फिर भी दस रुपये में बेच रहा है, लेकिन कस्टमर्स को ही लगेगा कि पंद्रह की चीज़ दस में बेची जा रही है, ठीक है। तो ये इस चीज़ के बारे में थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। तो एमपी हमेशा ज़्यादा होगी और डिस्काउंट की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, डिस्काउंट कितना हो जाएगा, एमपी माइनस एसपी, ठीक है, एमपी माइनस एसपी। आप ना लॉस की तरह फॉर्मुलेस को कंपेयर कर सकते हैं, सिर्फ लॉस की तरह। जैसे मैं लॉस के फॉर्मुलेस लिखता हूँ, loss is equal to CP minus SP, loss percent is equal to loss upon CP into hundred, और SP is a function of CP hundred minus loss percent upon hundred, ठीक है। तो ये जो फॉर्मुलेस थे ना, आप सिर्फ फॉर्मुलेटिव कंपेयर कर रहे हो, discount loss बिल्कुल नहीं है, सिर्फ फॉर्मूले वाइज उनको आप इक्वेट कर पा रहे हो क्योंकि उनके परसेंटेज का नेचर सेम है। लॉस का मतलब है डिक्रीजिंग नेचर है परसेंटेज का, discount का मतलब भी डिक्रीजिंग नेचर है। Discount देने का मतलब क्या है, प्राइस कम कर रहे हैं। तो अगर मैं कंपेयर करूंगा लॉस की जगह मैं discount लिखूं तो सीपी रिप्लेस होगा एमपी से। जैसे प्रॉफिट एंड लॉस में सीपी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसी तरीके से discount में एमपी इंपॉर्टेंट होता है। तो discount is equal to CP की जगह एमपी कर दो तो एमपी माइनस एसपी, जहां जहां सीपी है वहां मैं एमपी रखूंगा। अच्छा, discount percent is equal to discount upon CP की जगह एमपी इंटू हंड्रेड, और SP is a function of MP in the case of discount, और discount is always decreasing in nature, तो ये जाएगा hundred minus D for discount percent upon hundred, ठीक है। तो अगर आपको ये फॉर्मूलेज आते हैं तो आप discount का हर एक क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। दो तीन क्वेश्चन हैं टेढ़े मेढ़े, ठीक है, जहाँ पर कुछ और लॉजिक लगता है, अदरवाइज मेजॉरिटी क्वेश्चंस जो RIMC में पूछे गए हैं आप इस कॉन्सेप्ट से कर सकते हैं, ठीक है। So this are the formulas, let's do one question based on it. एक सवाल इस तरीके से पूछा गया आपको, the marked price of a bicycle, ठीक है। तो मैं ऐसा लिखूंगा सोल्यूशन, आपको गिवन क्या दिया है, गिवन आपको मार्क्ड प्राइस दी है, कितने दिए, इलेवन हंड्रेड रुपीज। RIMC का सवाल है। Shopkeeper allows a discount, shopkeeper ने discount दिया, कितने का discount दिया, टेन परसेंट का discount दिया, okay, and and get a profit of ten percent, और उसको प्रॉफिट भी मिला कितने का, टेन परसेंट का। आपने सीपी निकालना है, ठीक है। तो पहली बात तो ध्यान रखना कि सीपी, अब आप बोलोगे सर discount का क्वेश्चन है, सीपी कहाँ से आ गया, अभी तो आपने कहा था कि discount में सीपी नहीं होता, तो नहीं होता, सही कह रहा हूँ। तो हम क्या करेंगे ना, discount से एसपी तो निकाल सकते हैं क्योंकि एसपी और एमपी का तो रिलेशन है ही discount में, सीपी का नहीं है, और जो एसपी आ जाएगा उसको फिर हम सीपी से कोरिलेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या, देखिए सबसे पहले फर्स्ट पार्ट में मैं सिर्फ किसको कंसिडर करूंगा, एमपी को, और किसको कंसिडर करूंगा मैं, discount को, discount परसेंट को, और यहाँ से क्या कैलकुलेट करूंगा मैं, एसपी। तो मैं चिल्ला चिल्ला के यही कहूंगा कि SP is a function of MP, hundred minus discount upon hundred, I will use this formula. SP मुझे मालूम नहीं है, एमपी मुझे मालूम है इलेवन हंड्रेड है, hundred minus D discount percent कितना है टेन, तो हंड्रेड माइनस टेन नाइन्टी हो जाएगा अपॉन हंड्रेड, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, और यहाँ पर एसपी की वैल्यू कितनी आ गई, नाइन नाइन्टी रुपीज़, ओके। तो ग्यारह सौ मतलब इलेवन हंड्रेड रुपीज़ या जो प्राइस उसमें था उस आर्टिकल में, उस बाईसाइकिल में, वो आपको नाइन नाइन्टी रुपीज़ की साइकिल मिल रही है। तो आप तो बोलोगे सर बल्ले बल्ले है, मज़ा आ गया, हमें ग्यारह सौ की साइकिल नौ सौ में मिल गई, सॉरी नौ सौ नब्बे में, नाइन हंड्रेड नाइन्टी में मिल गई। तो आपको लगा कि हमें दस परसेंट का discount मिला है, लेकिन होता क्या है ओरिजिनली, अब एसपी आ चुका है ना, अब यहाँ पर लिख रहा हूँ देखो, अब ये सेकंड केस है, now you have got the SP कितना, नाइन नाइन्टी रुपीज़। अब आपको प्रॉफिट भी हो रहा है दुकानदार को, कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना हो रहा है, टेन परसेंट। तो प्रॉफिट वाला केस मैं सेकंड केस में ही लूंगा, तो एसपी प्रॉफिट और आपको क्या निकालना है, सीपी। तो फिर से चिल्ला चिल्ला के SP is a function of CP here, ये सीपी वाला केस है, ठीक है। टेन परसेंट प्रॉफिट मतलब hundred plus G upon hundred, ठीक है। If I put the values here, यहाँ से एसपी की वैल्यू कितनी है, nine ninety is equal to CP into one one zero upon hundred, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, इलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन और यहाँ पर सी पी की वैल्यू कितनी आ गई? नाइन हंड्रेड रुपीज़ ठीक है? तो the C P of the bicycle you have got nine hundred rupees ठीक है? तो कितना ईजी कॉन्सेप्ट आपने देखा यहाँ पर। अगर आपको डिस्काउंट का ये कॉन्सेप्ट मालूम है तो आप डिस्काउंट के सारे क्वेश्चंस कर सकते हो मेजॉरिटी एक दो को छोड़कर, ठीक है? उनके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो में ज़रूर बनाऊंगा। आई होप कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। डिस्काउंट का ये छोटा सा कॉन्सेप्ट आपको अच्छा लगा होगा। कमेंट करके ज़रूर बताना ये कॉन्सेप्ट सीरीज़ आपको कैसी लग रही है। और इसी तरीके से अगर आप और वीडियोस भी देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो that's all for today, bye bye, see you soon, all the best, जय हिंद।